तो चलिए एस्ट्रेंट लेक्शन नंबर 12 है आज यह वेव ऑप्टिक्स का और आज मैं पढ़ना है दिए लायोड्स मीर तो पहनी कास्टाइस के प्रणॉंसेशन को लेके ही कर लेते हैं यह डबल एल लिखा है यह चैप्टल ली एक माल ल ही मॉल ल है तो इसे लायोड्स मेर भी पढ़ते ही या सफिर लायोड्स मेर लायोड्स मेर यानिकि एल को दो बार सुनोंस भी कर सकते हैं तो मैं यह यह समझनी के लिए किन जीजयों की जरुत हुनिवादी वो देखते एक तो पहली चीज है कि जब भी मानले एक mirror लिया एक mirror है आपने पास That one is having a reflecting surface और इसके उपर एक ray incident हुआ तो ray incident हुआ है तो incident ray का angle हम दिखाते हैं किसके साथ normal के साथ ठीक है यह incident अगर मैं incident ray का angle दिखाता हूँ किसके साथ reflecting surface के साथ ठीकन तो यह कितना angle है यह 90 मानिस ठीटा है ठीकन तो यह होता है वाचव इंसिदेंस angle और यह होता है grazing angle इसे क्या कहते है grazing angle तो कोई बहुत बड़ा पहार नहीं है it's just a complementary angle of incidence angle ठीक है यानि कि grazing angle is equal to 90 मानिस incidence angle I for incidence ठीक है तो इसकी चर्चा हम करने वाले है थोड़ी देर में लिखा अब यह में in optic grazing angle is the angle between the incident ray and the reflecting surface चलिए यह चर्चा हुई लेक लेजिए इस point को अब हम बात करते हैं कि अगर कोई लिएक ray है जो denser medium से rarer medium में reflect होती है तो क्या होगा interference of thin film जब हमने पढ़ा था तो वहां पर हमने देखा था कि यह concept काम में आया था interference of thin film वहां पर क्या काम आये की चीज़े कि अजर एक surface से यहां से एक wave आई ठीक है और reflect होई simple case लिया यह तो मैंने ठीक है यह normal के साथ कुछ angle बना रही होगी यह normal है यह incident है यह reflected अब मैं यह कहना चाहरा हूँ यह जो medium है वो denser है यह जो medium है वापस जहां जहां जहीं वो rarer है ठीक है तो देखो ray आई टक्राई कहां से denser से reflect हुई कहां से reflect ही हुई यह कहां से denser medium से reflect होकर की भापस कौन से medium में से लिगई rarer medium से तो अगर कोई wave है reflect होती है denser से rarer medium में ठीक है reflected from denser to rarer medium तो क्या होता है then there will be a change in phase of pi मतलब wave का जो phase है वह समय पाई का change आता है मतलब क्या इसका समझता है जैसे wave यह है ऐसी ठीक है लग starting इसका positive है फिर negative फिर positive negative फिर फिर पोजिटीव नेटीटिव से लता रहे पाई का change आया मतलब क्या है अब यह wave ऐसी भी ही को जितिव है लेकिन फाई का क्या आगया पाई है च्पित चба मतना ये है कि अवको थोड़ा सा उल्टा वही है उपनी से जो तो यह से की काम आएगी और आगए चलिए अब आगी लिखिये से भी और आज बढ़ते हैं अब lawyers mirror का काम क्या है क्या जरूत थी इसकी और कहां से इस topic को cover up कर रहे हैं इसको हम cover up कर रहे हैं interference की घटना से जहां पर हमने coherent sources को develop करना सीखा था हमने कहा था coherent source को develop करने की 3 तरीके हैं mainly according to our syllabus by using the method of wavefront ठीक है, by dividing the wave front अपने पास तीन में थट थे, पहला ydsc दूसरा, दूसरा क्या था है दूसरा था Fresnel byphrase में, जो मैंने पिछले लेक्षेर में कवर किया and third and lastly, क्या था है इसमें क्या होता है, interference होता है दो cohering source की बज़े से using the concept of dividing the wave front Fresnel में भी क्या होता था Fresnel में ऐसा होता था कि एक bifrism है यहाँ पर एक source S1 रखतो बीच में तो दो slit बन जाती थी, S1, S2, virtual वो दोनों behave करते थे, किस की तरह coherent source की वज़े sorry, coherent source की तरह behave करते थे और उनकी वज़े से हमें interference pattern कहीं न कहीं मिलता था बीच बीच में जहां भी मिलता था layers मेरे में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है कि इसमें भी हमें क्या मिलेगा interference pattern same concept coherent source से, ठीक है, चलिए देखते हैं तो वो first line लिख लेना, ठीक है, समझा तूंगा वह से भी अब इसमें छोटा सा ये concept है जवन और कुछ भी नहीं है तो छोटे से concept को समझेंगे और खतम करेंगे अच्छा, एक दी जो और यादिना देते हैं आपको interference of thin film में जो थी क्या, कि जब pi का change आता है due to reflection from denser to rarer medium जब pi का change आता है due to reflection from the denser to rarer medium तो क्या होता है, path difference के कुछ चीज़े change होती वहाँ पर कि delta x equal to n lambda, delta x equal to 2n minus 1 lambda by 2 यह हम ऐसा सत्य था कि यह maxima के लिए और यह minima की लेकिन interference of thin film पड़के पता चला कि due to change of phase by pi pi का change आने की वज़े से अब यह maxima नहीं रेकर के क्या था? minima बताता था और यह किसको बता रहा था? यह maxima को बताता है कब बताता है? जब reflection होता है dancer से terror medium में क्या होता उस थोज़े से? pi का change आता है तो वह साथ चीज़े हम interference of thin film में पड़ चुके हूँ उसे मैं नहीं दोरा रहा अब आप माते हैं मुद्दे की बात पर तो चलिए स्वागे था आप सभी का lowest mirror के इस concept में क्या है यह concept देखें मान लो एक reflecting mirror है यह मैंने यहां लगाया reflecting mirror कोई दिक्त भी आपको मैंने यहां लगाया है नहीं होनी चाहिए अब let's suppose we are having a source s1 source s1 कह सकते हो slit s1 कह सकते हो और वह कोल मिलाकर करके monochromatic light आपको दे रही है monochromatic wave length की light आ रही है ठीक है यहां पर मैंने एक screen लगा रखा है अपनी सुविधा के लिए कौन से सुविधा है आपकी सुविधा यह है interference देखने के लिए अब देखो यहां से grazing incidence करवाया है कौन से incidence grazing incidence मतलब में किस angle को focus कर रहा हूं ठीक है कौन सेंगल को इस एंगल को जो reflecting surface के साथ बन रहा है ठीक यह ray आई और reflects होकर के चली गई कहां पर यहां पर किसी point से चली गई we don't know कहां चली गई एक और ray आई एक और बुला लेते हैं चलो ठोड़ा का ठीक से बनाते हैं अभी ठीक ही चलेगा यह यहां कहीं चल जाएगी ठीक है तो यह reflection की वज़े से आई बहुत सारी ray होगी यही दो है बहुत सारी होगी अब यह source है light का light waves का तो यह बहुत सारी rays reflect होकर के भी screen पर जा रही है कुछ ray waves ही होगी जो cd जाएगी सार्स है cd भी भेज रहा है reflect होकर के भी भेज रहा है तो cd भी भेज रहा है तो मैंने 2 ray cd भी दिखा दी अब blue वाला आपको pain इसमें दिख रहा है क्या दिखना चाहिए वैसे दिख रहा है चलिए तो यह जो blue वाला pain कि मैंने 2 waves जो दिखाРЕ यह T भी जो direct जा रही है ठेक है यह direct जाने वाला इसे अपर reflection यह after reflection होके जा रही है तो 2 तरह की wave मिलेगी कौन-कौन सी एक तो wave वो जो direct जा रही है एक तो wave वो जो nein ke या जो reflect होकर के जा रही है तो direct और reflect होकर के जाने वाली wave एक साथ मिलेगी तो क्या होगा? interference होगा तो यहाँ पर मिलेगी यह region के अंदर ठीक है? तो यहाँ पर होगा क्या? interference ठीक? अब interference में कैसी fringe मुझे दिखाए देगी? monochromatic है तो bright और dark fringe मुझे दिखाए देगी ठीक है? तो bright और dark fringe पेटन दिखाए देगा क्योंकि simple case वही होता है जै bright and dark fringe पेटन बनेगा तो इतने अभी यह समझनी आ रहा कि दो वेव थी सीधा चलो वहाँ पर मिल गई interference हो गया लेकिन इतका coherent source का ही नजर नहीं आ रहा जैसे YDS की मुखते थे S1 और S2 Fresnel में भी दो लोग मिले थे S1 और S2 इसमें वो बात नहीं है नहीं है ना? लेकिन इसमें है वो बात देखे कैसे यहाँ पर इस screen पर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ च्रेल की निगाहों से कि यह दो रेज कहां से है कौन सी? Reflected मुझे लगेगा यह दो रेज यहाँ से कोई सों से यहाँ सारी हाँ याद लग रहा है देखो आपको भी लग जाएगा इसको इधर लाए इसको इधर लाए ठीक है? इसको इसी कि सीज़ में बनाते है ओके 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 अब देखिए मुझे ऐसा लगेगा मुझे ऐसा लगेगा कि यह दू जो लाइट रेज है यहाँ से कहीं से आ रही थोड़ा का तिर्चा बन गया होगा देख लेना तिर्चा बना है क्या? जड़ी अभी ठीक अभी ठीक लग रहा तो दो रेज मुझे यहाँ से आ तिवी दिखाय दे रही है तो वो क्या हो गया है? यह वर्चुल सोर्स यह कैसा सोर्स है? यह वर्चुल सोर्स हो गया है कैसा हो गया है? यह वर्चुल सोर्स हुआ है यह तो था रियल S1 ये तु था real source ये बन गया virtual source काल्पनी सई है virtual source can be derived और it is derived by real source itself हाँ ना so S2 is derived by derived मतलब उसी से मिला ना में है उसी की वज़े से मिला है derived by S1 अब S2 अगर इत्षी की वज़े से बना है तो जो frequency इसकी है वो ही frequency इसकी होगी that means दोनों same तो कहानी है हाँ क्योंकि ये तो इत्षी से बना ना S1 से ही S2 बना है तो जैसा S1 ने वैसाई S2 होगा दोनों same है तो दोनों क्या होँगे coherent source तो तो देखो YDAC में coherent source मिले थे Fresnel में coherent source मिल गए Lord's mirror में भी coherent source मिल गए ठीक दूसरी बात IDAC में भी interference pattern मिल रहा था bright और dark fringe दो ने थी monochromatic wavelength लेने पर दूसरा Fresnel में भी interference pattern आपको मिला वहाँ पर वो exactly YDAC की तरह equivalent था है ना और same formula वहाँ work out करता था beta equal to lambda capital D upon 1 multi अब इसमें भी वही बात है कि ये बन गई 2 slit S1 और S2 और ये भी हो गया क्या अब coherent source 2 coherent source S1 S2 2 slit होके दोनों की 20 का distance क्या D खास बात ये खास बात ये कि ये होगी D by 2 और ये भी होगी D by 2 क्योंकि ये just इसकी image बनती है न वही ये just इसकी image बनती है जितनी distance पर ये होगा उतनी ही distance पर नीचे वाला source होगा ठीक है होगी ता फड़ा वोगड़बड बना होगा लेकिन चलेगा ये अप्रॉप्सिमिस्टी ठीक है तो D by 2 D by 2 यहां तक clear cut ये लिखनी की आगे बढ़ते हैं अब इसमें आगे की कालनी ये है कि S1 और S तो थो में मिल गया बहुत बढ़िया था score and source मिले खुसी की बात है घर आई खुसी हैं है के नीचे लेकिन dancer और rare and medium की अब हम चर्चा करनी पड़ेंगे dancer मतलब जो है क्या है जहां पर repeat कम हो जाती है light वो dancer है एक ऐसा दिया मानने ये dancer दिया है dancer ना हो जाती है ये रेरर मेंदे ये आनकी हवा है तो देखिए light reflect होता है कहां से rays get reflected get reflected from denser to rarer medium हां या ना हां एक ने ये rarer medium में reflect होती तो there will be a phase change of phi there will be a phase change of phi तो phase change है phi का तो याद आगिया interference of thin film में जो phase change हुआ था पाई का तो delta x path difference जो minimum intensity और maximum intensity के लिए हम find करते थे वो reverse हो जाता था same concept ठीक है तो देखिए कैसे concept same है तो अगर नहीं हो रहे ये बात अभी करवा रहते है तो देखिए for maximum intensity intensity लिखा है इधर लिख जेता हूँने minimum intensity for minimum intensity तो देखो अभी तक जो हम जीवन कहता परते थे कि delta x equal to n lambda r that means ये constructive interference को जर्म देता है और उसकी वज़े से intensity maximum होती थी लेकिन जब reflection हो denser से rare or medium में तो वो कहानी उल्टी हो जाती है which we have completed in lecture number 10 interference due to thin film तो उल्टी हो जाएगी मतलब ये पहले maximum देता था अब नहीं देगा भोल गया ये देना ठीक है तो ये होगा delta x equal to n lambda और ये होगा delta x equal to 2n minus 1 lambda by 2 तो कितना असान था है है ना तो n equal to 0 यहां से start होगा n equal to 0, 1, 2, 3 and so on यहां पर n equal to 1, 2, 3, 4 and so on चलता ही जायगा चलता ही जायगा चलता ही जायगा और चलती का नाम ही क्या है intensity है चले ये हुगा complete ये होने के बाद और आगे बढ़ते हैं कितना आगे बढ़ेंगे ज्यादा नहीं कम ही बढ़ेंगे अब देखे क्या करते हैं अब जो ये bright और dark stringent बनी है उसको मैं तोड़ा अलग रिपरजेंग करता हूँ मैं अलग वे मैं रिपरजेंग करते हैं सिंपल सा डाइगराम बनाता हूँ ये थोड़ा ज्यादा इसमें लाइने दिखती है तो हजब नहीं होती बाद वेसे मैं डाइगराम यहीं था है न लेकिन समझने के लिखास से मैं थोड़ा सा एक अलग बनाऊँगा देखें क्या है इसमें लग की धारना की एक मिरर है ये एक वन है एक तो आइस ती थी अच्छा थोड़ा नीचे बनाते ये मिरर है ये एक वन है ये मिरर ये स्क्रीज है दो वे पहुंचा नहीं एक रिफ्लेक्स करके एक सीदी एक सीदी पहुंचा दो पहुंचा दी एक रिफ्लेक्स करके पहुंचा दो पहुंचा दिया टिफ्लेक्स करके पहुंचा दिया अब ये किसी पॉइंट पर मिलेगा किसी point पर मिलेगी तो वहां पर या तो bright होगा या पर dark होगा we don't know, depends on condition लेकि इतना पता है delta x equal to अगर n lambda यूज किया है तो ये minima को जर्म देगा यानि कि वहां पर dark fringe बनेगी delta x equal to 2n minus 1 lambda by 2 तो ये किसको देगा maxima fringe को बनने देगा यानि कि bright fringe बनेगी कौन सा point है, point O है जो कि screen पर मैंने दिखाया है दिखाने की बाद उसमें क्या करेंगे कि देख करना है कि यहां पर bright fringe है या फिर dark है bright है या फिर dark है तो देखिए, ये center है वैसे, ये center है तो center है, तो center पर path difference 0 होता है है ना, चिले या फिर ऐसे समझो, कि center पर n equal to क्या होता है 0 तो n equal to 0 दोनों में से कौन सी condition में रहती, 0 इसमें रहती तो delta x equal to 0 यानि कि point O पर point O पर n equal to 0 है यह हमें पता था और उसकी वज़े से path difference क्या आएगा 0, इसमें था n equal to 0 condition होता ही नहीं अब path difference 0 है n equal to 0 है तो यह कौन सी fringe को बनाएगा वहाँ minima है minima है मतलब dark fringe बनेगी तो dark fringe will be there at center O will be there at point O लेकिन हर बार होती ही क्या थी yds में देखो center पर हमें सब bright रहती थी central bright के नाम से जानी चाहती है एक इस बार बदल दी काहानी क्योंकि reflection हो गया denser से rarer media तो उसकी बज़े से यह काहानी बदल दी और यह बदल के इतना पुमस्ट रहती है ठीक है अब क्या करें इसमें अब एक सीज़ और कर देते हैं कि final conclusion और उसके वाद एक numerical लेते हैं कि चलिए numerical करते हैं अगला सवाल लिखती है तो इसे समें सारी कहानी पर अचल जाएगी लोट्स मिरा और फ्लेंग फाइफ सेंटीमेटर एक मिरर है तो वो है फाइफ सेंटीमेटर कर तो यह मिरर है इस खुद की लंबाई है फाइफ सेंटीमेटर सीधा बनाओ इससे सीधा बनाओ इससे सीधा बनाओ फ्लेंग फिखते है फिखते है फाइफ सेंटीमेटर फिखते है फाइफ सेंटीमेटर इससे बनाओ पड़ेगा दूरी घर आजाएगी यहां बनाओ जाते है यहां तो यह खुद है फाइफ सेंटीमेटर इससे फाइफ सेंटीमेटर की दूरी पर इसी के प्लेन में एक मिलीमेटर की उपर एस फ्लिट एस वन है वहाँ से आरी है वाइफ सेवाइफ सेंटीमेटर फों ते चटीमेटर की इसलिटर आगला है नो चलिए तो अब न सबसे पहले हैं कि प्रिंज विट्ट तो फिंज विट्ट बीटा इस इकॉल टू लेमडा क्येप्टल डी अपॉन इस्मॉल लेमडा का वेल्यू कितना है यानि कि 10 की पावर मानस 10 मेटर में हुआ यह देखो यह भी मेटर में है 1 मिलिमेटर को क्या लिख दें 1 इंटू 10 की पावर मानस 3 मेटर सेंटी मेटर में लाने की इच्छा है तो 10 की पावर 2 से मंटिप्लाइ कर दो 10 की पावर 2 से cm मा आ गया कितना बचाए ये 0.1 cm ये भी cm में था इसलिए इतमे लिया क्या खर्थ पड़ता है 10 की पावर 3 2 5 हो गया 5 मानस 10 और प्लस की 5 6 इंटू 10 की पावर मानस 5 cm अब वेल्यू पुट कर दो लेमडा का वेल्यू हो गया अब इतना 6 इंटू 10 की पावर मानस 5 इंटू केप्टल डी आ गया कितना 120 अपूर इत्मॉल डी आ गया 0.1 तो इसको सॉल करेंगे तो मैं फाइनल आंसर बता देता हूँ कितना आता है इसका बीटा बीटा कमताओ टू भी 0.036 सेंटीमेटर ठेक है इससे लिखे है अब हम क्या करना है अब हम इसे में एक ओर नीचे पूछा है फाइंड दी विट्स ओफ इंटरफेरंस पैटन ओन देशे लिए तो ये कुछ अनूठा है अलग है ये फोड़ा ओके देखे सारी चीजे पैम है पूचा है विट्ट ओफ इंटरफेरंस पैटन तो इसका मुझे प्या है मेरे ख्याल से ये वो विट्ट पूछ रहा है जहां पर जितनी फ्रिंजर बन रही है उनकी विट्ट क्या है टोजर समझाते है देखो पैन कहां चला गिया ये रा ये एक मिरर है मिरर ज्यादा बड़ा में चोटा है नो ओके फाइब सेंपिमिटर ठीक न इससे ठीक 5 सेंटीमिटर इदर इससे के प्लेन दे इससे 1 मिलिमिटर उपर यानकी 0.1 सेंटीमिटर उपर एक सिलिट एस वन तेखो ठीक है ठीक है अब इसने कहा कि एक यहां से जाएगी रे और एक यहां से रे जाएगी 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 तो सामने स्क्रीन लगी है टोटल जो लेंग्ट है वो कितनी है 120 सेंटीमिटर इसको थोड़ा ठीक से देखा दूँ कन्सुजन नाम की चीज़ ही नहीं रे देगी यहां से यह कितना है 120 सेंटीमिटर है तो यह लेंग्ट कितना होगी है 110 सेंटीमिटर आप देखो यह रेफलेक्ट हुआ होगा यह भी रेफलेक्ट हुआ होगा तो आप ठीक से रेफलेक्ट करते यह लेग्ट अब ठीक तो इधर से भी कुछ वेव आई होगी और सामने एक interference pattern बना होगा मान लेते हैं यहां कहीं बना है यह है आपका center O यह point है A, यह है B तो केवल AB region में interference pattern बना है और उसमें कहा है कि यह पूरी विर्थ बतानी है आपको तो AB आपको निकालना है your target is to find AB चलिए तो AB निकालने के लिए मैं क्या करने वाला हूँ approach approach मेरा यह है कि इस OB मैसे अगर मैं OA को क्या कर दूँ subject OB minus OA is equal to क्या है AB तो AB आएगा तो OB और OA निकालना है से न OB और OA निकालने के लिए हम दो तरह से कहानी चलाएं देखते हैं अब यह एंगल अगर theta 2 और यह एंगल theta 1 ठीके तो इसे मान लगते हैं यह theta 1 पर reflect होके चली गई और इसे मान लगते theta 2 पर reflect होके अब देखो अब ऐसा कर सकते हैं 10 theta 1 10 theta 1 इसे नाम देते थे हैं क्या नाम देखते हैं A B C C लेड़ो ठीके चली तो ट्राइंगल triangle triangle देखिया C B O C B O क्या आएगा 10 theta 1 यही तो है भी triangle देखो यह theta 1 तो C B O यह है पुरा O B यह है क्या C O C O की लेड़ कितनी है 110 और 5 कितना होता 115 तो 10 theta 1 में निकालने वाला हूँ इसमें perpendicular by base perpendicular हो गया O B base हो गया कितना 115 equation 1 इसी तरह से triangle यह पे नाम देखें CD DAO triangle में triangle DAO में उसी के नीचे लिखते थे हैं जगे रजाइगी थोड़ी triangle DAO में 10 theta 2 कितना आएगा 10 theta 2 O पे upon 110 अब यहां से O B और O A तो आ जाएगा लेकिन 10 theta 1 का क्या दरेंगे 10 theta 1 theta 2 तो यह तो हमने खुद माना है जिनका value यह हमें पता नहीं है तो इस case में च्याह करना चाहिए क्या केता है आपका विचार मेरा विचार यह कहता है कि हमें थोड़ा सा और भी गोमना से इसमें जरूँद है देखो क्यों ऐसा कर सकते हैं जैसे यह एंगल अगर theta 1 है तो यह भी कितना होगा theta 1 ही होगा ठीक है यहां से करे i यह theta 1 है ठीक है वीच में एक normal होता है तो यह 90 डिखरी यह कितना होगा 90 मानस theta 1 यह कितना होगा फिर से theta 1 theta 1 ही होगा 90 मानस theta 1 हाँ सब्सक्राइब यह 90 मानस theta 1 होगा क्योंकि जिस एंगल पर reflect होती है उससे एंगल पर incidence भी होती है पनेल फ्लोव ठीक है और यह फिर से क्या बन गया तो यह जो एंगल है यह भी क्या है theta 1 ही है इसको नाम दो C S 1 और यह से मिला देते है C S 1 यह यहां तर था 5 cm इसके पीद मिल लिया C S 1 P कह देते हैं P और कोई तो नहीं है triangle C S 1 P इसमें 10 theta 1 बताओ तो 10 theta 1 equal to perpendicular by इसमें ना perpendicular कितना 0.1 सब कोई cm में है तो कोई चर्चा का कोई विशे हैं नहीं चलिए इस तरह से triangle C P की देज़ ब D है तो यह भी theta 2 जी होगा D S 1 P दीख तो रहा ना theta 1 theta 2 या जादा छोटा लिखा है नहीं दीख चाहिए D S 1 P D S P D S 1 P 10 theta 2 is equal to perpendicular यह है length यह होगया 5 और 5 10 बस होगया खत्म क्या करेंगे 10 theta 1 का value मिल गया यह यहां रद देंगे 10 theta 2 का value मिल गया यह यहां रद देंगे solve करेंगे करते हैं चलो तो from equation 1 and 3 from 1 and 3 10 theta 1 की value रख दरते हैं 0.1 upon 5 is equal to OB upon 115 OB is equal to 0.1 upon 5 into 115 और इसे हम देंगे equation number 5 ना यह centimeter में नाव फ्रम equation 2 and 4 2 and 4 तो 2 and 4 तो 2 and 4 यह 2 है यह 4 है 10 theta 2 की value यहां रखो तो 0.1 by 10 is equal to OA by 110 टिक अब क्या करेंगे अब कुछ नहीं करना है calculation खत्म कर देना है वो हम कर लेंगे नई वो भी मैं करवा देता हम फूरी नहीं करवाएंगे आती ही करो यहां से OA कितना आएगा 0.1 by 10 into 110 ओके equation number 6 क्या करना है OB minus OA करना है तभी क्या आएगा AB interval pattern की width so AB which we have to find that is OB minus OA OB कितना 0.1 upon 5 into X15 minus 0.1 upon 10 into X10 यह आएगा centimeter में पाइज आमसे बता दे रहा हूँ solve जरूर कर ले ना ऐसा ना उखुद ऐसे लिख लो तुम लोग तो यह solve करने पर आएगा 1.2 centimeter क्योंकि किताब हमें हो सकता है गलत हो जाए आमसे printing mistake तो यह 1.2 centimeter है तो इसी के साथ अब इसी के साथ अपना interference की जो बाते थी खत्म हो चुकी है अब अपना नया जो lecture series होगा इसी chapter में wave optics में ही अभी ठीक है ना to be continue ही रहने वाला है deflection है start करने वाले क्या start करेंगे deflection तो deflection में आसान से चिज़े ही रहेगी ज्यादा lecture भी नहीं रहेंगे अगला lecture अपना deflection पर रहेगा एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको कि पिछले कुछ previous years के question करेंगे तो वहाँ पर आपको newton string के question भी लेंगे ठीक है जो अभी के pattern के according ये topic अभी हाल फिलाल अपने दाइरे में नहीं आता अपने coverage में नहीं आ रहा है इसको अभी हम नहीं कर रहे है इनके अजर इसके importance field कोई तो हम करेंगे हाल फिलाल इसकी कोई potential जर्ड नहीं आ रही है इसको नहीं कर रहे है अब तो हम सेथा diffraction में मिलेंगे तो इसमें अगर कोई doubt आता है तो बताइए वरना diffraction में आप पढ़ेंगे बहुत जलता है चलिए फट पढ़ाई करते रहे है